Upcoming central government jobs 2023-24 के लिए आज के इस video में हम कवर करेंगे upcoming central government jobs, आने वाली केंद्र सरकार की भर्तियां जिसके लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ये सभी कैंडिडेट के लिए इम्पोर्टेंट एंड यूजफुल video रहेगा क्योंकि इसमें जो वैकेंसीज कवर की गई हैं वो सभी कैंडिडेट के लिए हैं। अगर आप टेंथ पास हैं तो भी आपके लिए इस video में आपको vacancy बताई गई है। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो ट्वेल्थ बेस पर भी बताई गई है। ग्रेजुएशन एंड डिप्लोमा होल्डर्स सभी के लिए है। एंड सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है, सो पर्टिकुलर किसी स्टेट की vacancy ना हो करके ऑल इंडिया लेवल की ये वैकेंसीज आएंगी और बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसीज आएंगी। हर एक जो मैं आपको बताने वाली हूँ उन सभी में बड़ी संख्या में आपको भर्ती देखने को मिलेगी। परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है, सो अगर आप upcoming vacancies का यानी गवर्नमेंट जॉब सर्च कर रहे हैं, देखिए upcoming vacancies का video इसलिए अपलोड किया जाता है जिससे आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल सके, ये इन्फॉर्म आपको हो जाए कि कौन सी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में कौन सी पोस्ट पर वैकेंसीज आने वाली है एंड उसका notification किस मंथ में रिलीज होने वाला है। इसके साथ ही आपको essential qualification and age criteria के बारे में भी बताया जाता है। इससे क्या होता है, आपको इतनी इन्फॉर्मेशन अगर हो जाती है कि पर्टिकुलर क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है एंड एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, ये जब जानकारी आपको हो जाती है तो आपको इतना तो पता चल ही जाएगा कि आप इस पोस्ट के लिए पर्टिकुलर जो भी पोस्ट रहेगी उसके लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं या नहीं। अब ऐसे में अगर किसी पोस्ट के लिए आप एलिजिबिलिटी रखते हैं और आपको इन्फॉर्म ही नहीं है कि उसकी vacancy कब आने वाली है, तो आपको इस video से इंफॉर्मेशन हो जाएगी, ये जानकारी आपको मिल जाएगी कि इस पोस्ट पर vacancy किस मंथ में रिलीज होने वाली है। तो इस कंडीशन में आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट रह सकते हैं, vacancy चेक करते रहेगा। और अगर आप चाहें तो channel को subscribe, अगर आपने नहीं किया है अभी तक तो channel को subscribe करके रखिएगा। जैसे ही बड़ी भर्ती notification रिलीज होते हैं सेंट्रल लेवल पर एंड स्टेट लेवल की जो vacancy, बड़ी वैकेंसीज जो आती हैं उनको मैं कवर करती हूँ एंड सेंट्रल लेवल की मैक्सिमम वैकेंसीज को मैं कवर करती हूँ। सो channel को subscribe करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को भी प्रेस करके रखिएगा। जैसे ही notification आएगा किसी भी vacancy से रिलेटेड video अपलोड करूंगी, आपको notification मिल जाएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली vacancy देखेंगे हम। सबसे पहली जो vacancy है वो nabard की तरफ से हम यहाँ पर कवर करेंगे। nabard की तरफ से notification रिलीज किया जाएगा जिसमें पोस्ट रहेगी असिस्टेंट मैनेजर की। असिस्टेंट मैनेजर के लिए vacancy, ये पोस्ट काफ़ी अच्छी है एंड ये डिपार्टमेंट काफ़ी अच्छा है। अगर आप इसमें भर्ती होते हैं तो काफ़ी अच्छा आपको डिपार्टमेंट एंड पोस्ट रहेगी। एज लिमिट 21 से 30 साल है। ये जनरल कैंडिडेट के लिए है। जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट रहेंगे उनको एज रिलैक्सेशन गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली मिल जाएगा।
ओबीसी कैंडिडेट को थ्री इयर्स का, एससी एसटी कैंडिडेट को फाइव इयर्स का। क्वालिफिकेशन देखेंगे तो इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड रहता है। एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम देखें एप्लीकेशन कब आएगा, इसका एप्लीकेशन जो notification है कब रिलीज होगा, तो अक्टूबर या नवंबर में ये इसका notification रिलीज हो सकता है। तो आप nabard की ऑफिशियल साइट पर अपडेट रह सकते हैं। अक्टूबर नवंबर में इसकी जो वेबसाइट है चेक करते रहेगा, इसका notification अक्टूबर में या लास्ट अक्टूबर या नवंबर में रिलीज हो सकता है। सेकंड vacancy देखेंगे। सेकंड vacancy आएगी इसमें SBI, State Bank of India की तरफ से क्लर्क की पोस्ट के लिए। काफ़ी कैंडिडेट वेट करते हैं SBI clerk पोस्ट का। क्लर्क पोस्ट पर notification रिलीज होगा जिसमें एज आपकी 20 से 28 साल, ये भी जनरल कैंडिडेट के लिए रहेगी। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ग्रेजुएशन, एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म इसके भी सितंबर या अक्टूबर में रिलीज हो सकते हैं। सो आप SBI की वेबसाइट पर अपडेट रहिएगा। सितंबर अक्टूबर, अभी आपके पास टाइम है, दो महीने हैं, उसके बाद इसका notification आप ऑफिशियल साइट पर अपडेट रहिएगा, कभी भी इसका notification रिलीज किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट है डी ट्रिपल एस बी की तरफ से। डी ट्रिपल एस बी की तरफ से भी vacancy आने वाली है। इसमें वेरियस पोस्ट रहेंगी, लोअर डिवीजन क्लर्क की भी रहेगी एंड असिस्टेंट की भी पोस्ट रहेगी। मींस इसमें टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट सभी कैंडिडेट के लिए, in fact D triple S B की तरफ से टीजीटी के लिए भी vacancy रिलीज की जाएंगी। टीजीटी जो टीचर होते हैं उनके लिए भी इसका रिक्रूटमेंट रूल रिलीज कर दिया गया है, जिस पर मैंने वीडियो अपलोड किया था। तो डी ट्रिपल एस बी की तरफ से टीचिंग पोस्ट और नॉन टीचिंग दोनों तरह की पोस्ट के लिए notification रिलीज होना है। अभी हम यहाँ पर जो एज देख रहे हैं ये नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए देख रहे हैं और ये 18 से 27 साल जनरल कैंडिडेट के लिए है। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को यहाँ भी थ्री इयर्स, फाइव इयर्स और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनको according to category ten to fifteen year का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसका notification भी अक्टूबर सितंबर यानी सितंबर अक्टूबर में आप अपडेट रहिएगा डी ट्रिपल एस बी की वेबसाइट पर। अगर आप टीजीटी का रिक्रूटमेंट रूल देखना चाहते हैं तो इस पर मैंने डिटेल वीडियो अपलोड कर दिया है, उसको आप विजिट कर लीजिएगा। नेक्स्ट जो vacancy वो यूपी पुलिस। यूपी पुलिस की तरफ से आप सभी को पता है काफ़ी टाइम से आप लोग वेट कर रहे हैं और फाइनली इसका एक नोटिस यानी अपडेट आया था जिसमें आपको डेट 15 जुलाई दी गई थी कि 15 जुलाई तक इसमें इसका जो notification है या रिक्रूटमेंट रूल है वो रिलीज़ किया जाएगा। तो आज है 15 जुलाई, अभी जब मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ अभी तक तो नोटिस नहीं आया है, लेकिन जैसे ही इसका नोटिस आता है आपको वीडियो अपलोड किया जाएगा। कांस्टेबल एंड एसआई दोनों पोस्ट के लिए vacancy आएंगी। कांस्टेबल के लिए 18 से 22 और एसआई के लिए 21 से 28 साल एज लिमिट जनरल कैंडिडेट के लिए। कांस्टेबल के लिए ट्वेल्थ पास, एसआई के लिए ग्रेजुएट कैंडिडेट आवेदन कर सकेंगे। सो, अभी तक इसका नोटिस नहीं आया है, लेकिन जैसे ही आता है मैं फुल इंफॉर्मेशन के साथ वीडियो अपलोड करूंगी। आप channel को subscribe करके रखिएगा।
Next vacancy Indian coast guard की तरफ से आएगी। इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से, जिसमें पोस्ट नाविक, जीडी, डीवी और यांत्रिक की रहेगी। 18 से 22 साल एज रहेगी। क्वालिफिकेशन इसमें टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए अलग अलग पोस्ट हैं। यांत्रिक के लिए डिप्लोमा होल्डर अप्लाई करते हैं। सो ये टेंथ ट्वेल्थ डिप्लोमा सभी के लिए है और इसका नोटिस आपको इंडियन कोस्ट गार्ड की वेबसाइट पर सितंबर में देखने को मिल सकता है। सितंबर मंथ में सबसे ज़्यादा notification रिलीज किए जा रहे हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे एसएससी दिल्ली पुलिस की। एसएससी की तरफ से दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल पोस्ट के लिए notification रिलीज किया जाना है। दिल्ली पुलिस में पोस्टिंग आपकी दिल्ली में रहती है, लेकिन ऑल इंडिया से कैंडिडेट्स में आवेदन कर सकते हैं। 18 से 25 साल जनरल कैंडिडेट के लिए एज लिमिट रहेगी। इसके अलावा ट्वेल्थ पास अगर आप हैं तो आप कांस्टेबल पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। सितंबर मंथ में इसका भी notification एसएससी की वेबसाइट पर रिलीज किया जाएगा। सो आप एसएससी की वेबसाइट पर अपडेट रहिएगा। इसके बाद जानेंगे SSC CAPF central armed police forces का notification रिलीज किया जाना है। इसी मंथ में रिलीज किया जाना है। पोस्ट एसआई की रहेगी। Central armed police forces and Delhi police दोनों में ही एसआई पोस्ट पर भर्ती के लिए notification 20 जुलाई 2023 को रिलीज किया जाना है इसी मंथ में। सो, इसमें आपका जो central armed police forces means BSF, ITBP, CISF, CRPF, इसमें एसआई की पोस्ट रहेगी, जीडी, एसआई जीडी की। 20 से 25 साल जनरल कैंडिडेट के लिए एज लिमिट रहेगी। रिजर्व कैटेगरीज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा। Graduate candidate, any graduate candidate इसमें आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट एसएससी दिल्ली पुलिस में ही एमटीएस की, एसएससी के द्वारा ही एमटीएस की vacancy भी रिलीज की जानी है, जो कि दिल्ली पुलिस में रहेगी। 18 से 27 साल एज लिमिट रहेगी। टेंथ पास कैंडिडेट आवेदन कर सकेंगे। इसका नोटिस भी आपको अक्टूबर मंथ में देखने को मिल जाएगा। सो एसएससी की वेबसाइट पर अपडेट रहिएगा। नेक्स्ट है एसएससी की तरफ से ही एसएससी स्टेनोग्राफर की पोस्ट है। ये ट्वेल्थ पास कैंडिडेट के लिए रहती है, लेकिन इसमें स्टेनोग्राफी आपको आनी चाहिए। इसका आपका टेस्ट होता है क्योंकि पोस्ट ही ये स्टेनोग्राफर की है। 18 से 27 और 18 से 30 साल, क्योंकि ये जो स्टेनोग्राफर है ये grade D and grade C दो पोस्ट के लिए notification आता है, तो दोनों के लिए एज लिमिट यहाँ पर मिनिमम तो 18 रहती है, मैक्सिमम में 27 और 30 अलग अलग ग्रेड के हिसाब से रहती है। ट्वेल्थ पास अप्लाई कर सकते हैं। अगस्त मंथ में इसका नोटिस रिलीज किया जाएगा। एसएससी की वेबसाइट पर आप अपडेट रहिएगा। नेक्स्ट है आरपीएफ। आरपीएफ vacancy का काफी कैंडिडेट वेट कर रहे हैं, लेकिन इसकी अभी डेट तो कंफर्म नहीं हुई है कि कब इसका नोटिस आएगा, लेकिन रेलवे की तरफ से vacancy notification रिलीज किया जाना है। लास्ट तक इसका नोटिस आ सकता है। कांस्टेबल और एसआई पोस्ट के लिए 18 से 25 साल एज है कांस्टेबल की, 20 से 25 एसआई की रहेगी। टेंथ पास कांस्टेबल के लिए आवेदन करेंगे। ग्रेजुएट कैंडिडेट एसआई पोस्ट के लिए आवेदन कर सकेंगे। सो अभी इसकी डेट एंड मंथ कंफर्म नहीं है, लेकिन ये vacancy आनी जरूर है और अच्छी खासी vacancy आपको इसमें देखने को मिलेगी।
नेक्स्ट बात करेंगे एसएससी की तरफ से ही जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए नोटिस रिलीज किया जाना है। इसी मंथ में ये नोटिस आएगा, जुलाई 2023 में ही। अपर एज लिमिट इसके लिए 32 साल रहेगी। डिप्लोमा अगर आपने इंजीनियरिंग में किया है तो डिप्लोमा होल्डर के लिए ये vacancy है। ओके, सो डिप्लोमा होल्डर के लिए vacancy है। अगर आप वेट करें जूनियर इंजीनियरिंग पोस्ट के लिए तो एसएससी की तरफ से इसका नोटिस रिलीज किया जाएगा। एसएससी की वेबसाइट पर अपडेट रहिएगा। नेक्स्ट है एसबीआई की तरफ से ही, अभी हमने क्लर्क की पोस्ट देखी थी, क्लर्क के साथ में ही पीओ का भी notification रिलीज किया जाता है। मैं वहां पर कवर नहीं कर पाई थी। सो एसबीआई की तरफ से पीओ का notification भी रिलीज किया जाना है। 21 से 30 साल जनरल कैंडिडेट के लिए एज लिमिट रहेगी। ग्रेजुएट, एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट आवेदन कर सकेंगे। अक्टूबर नवंबर में इसका नोटिस रिलीज किया जाएगा। सो एसबीआई की वेबसाइट पर अपडेट रहिएगा। इसके बाद है यूपीएससी। यूपीएससी की तरफ से ये सभी जानते ही हैं, एनडीए एंड सीडीएस का नोटिस साल में दो बार रिलीज़ किया जाता है। सो एक अभी रिलीज़ किया जा चुका है, इसका जो नेक्स्ट आएगा वो आपको अक्टूबर नवंबर तक देखने को, नवंबर लास्ट तक आपको इसका नोटिस मिल जाएगा। ट्वेल्थ पास एनडीए के लिए आवेदन कर सकते हैं and any graduate CDS post के लिए आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी कैंडिडेट इसको पसंद भी करते हैं, एनडीए एंड सीडीएस। सीडीएस आपका ग्रेजुएशन लेवल का एंड एनडीए ट्वेल्थ लेवल का है। ओके, इन पर भी मैंने फुल इंफॉर्मेशन के साथ वीडियो अपलोड किया हुआ है। एनडीए क्या है, सीडीएस क्या है, अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो आप चेकआउट कर लीजिएगा। इसके अलावा जो नेक्स्ट है वो है irb की तरफ से IRB constable post. IRB means Indian reserve battalion इसमें दी गई है, जिसमें कांस्टेबल की पोस्ट के लिए vacancy आएगी और इस पर मैंने कल ही डिटेल इंफॉर्मेशन के साथ वीडियो अपलोड किया हुआ है। एज 18 से 25 साल इसमें रहेगी। 10th pass candidate all India से आवेदन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने जितनी भी आपको वैकेंसीज बताई हैं उन सभी के लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो ऑल इंडिया लेवल की, क्योंकि central government jobs मैंने इस video में कवर की हैं। अगस्त या सितंबर में आपको इसका भी नोटिस देखने को मिलेगा। irb क्या है कांस्टेबल के लिए और क्या रिक्वायरमेंट रहती है, फुल इंफॉर्मेशन के साथ मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसको आप विजिट कर लीजिएगा। लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। कल ही इसका वीडियो मैंने अपलोड किया है। सो ये यहाँ upcoming government jobs जो कि central government jobs हैं and 10th 12th graduate diploma holder सभी के लिए है, परमानेंट भर्ती रहेगी। अब इससे आपको ये इंफॉर्मेशन मिल गई है कि किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबिलिटी रखते हैं और पर्टिकुलर अगर आपको जानकारी मिल गई है, आपको लगता है कि ये जो वैकेंसीज मैंने बताई हैं उनमें से किसी एक के लिए भी आप आवेदन करना चाहते हैं तो उसकी वेबसाइट पर आप अपडेट रहिएगा। जो मंथ आपको बताए हैं उन मंथ्स में आप अपडेट रहिएगा, vacancy कभी भी रिलीज की जा सकती है। साथ में अगर आप channel को subscribe नहीं किए हैं तो channel को subscribe कर लीजिए। जो भी इन ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसीज या स्टेट लेवल की बड़ी भर्तियाँ आती हैं मैं उन पर वीडियो अपलोड करती हूँ। एंड I hope आप ये वीडियो आपको helpful रहा हो। वीडियो अगर आपको helpful रहा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.